हेलो गाइस, हम अपने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर रहे थे engineering economy के बारे में और हमने अपना लेक्चर ख़त्म किया था सिस्टमेटिक एवोल्यूशन के बारे में कि जी किस तरीके से हम इसको सिस्टमेटिकली एवेल्यूएट करते हैं किसी भी अपने प्रॉब्लम्स को, ताकि हम उसका सोल्यूशन फिर निकाल सकें। अब इसका मतलब ये है कि अगर हमें सिस्टमेटिकली एवेल्यूएट करना है तो हमारे पास कुछ ना कुछ प्रिंसिपल्स और प्रोसीजर्स होने चाहिए जिसके थ्रू हम अपनी किसी प्रॉब्लम को इवेल्युएट करेंगे। तो इस लेक्चर के अंदर हम वो बेसिक प्रिंसिपल और प्रोसीजर्स के बारे में पढ़ेंगे। So as it is said that development, study and application of any discipline must begin with the basic foundation. तो वो जो वो जो बेसिक फाउंडेशन है वो कुछ प्रिंसिपल्स पे बेस करती हैं जिससे हम इंजीनियरिंग economy के लिए मेथडोलॉजी को डेवलप करते हैं। यहाँ पे वो जो प्रिंसिपल्स हैं वो सेवन प्रिंसिपल्स की शक्ल में डिवाइड किए गए हैं। जिस तरीके से मैंने पिछले लेक्चर में एक छोटी सी एग्जांपल दी थी कि I sit in a, in a small room which is on the top of the house, तो वहाँ पर गर्मी बहुत ज़्यादा होती है। Now this is a problem. अब उस प्रॉब्लम के सोल्यूशन मेरे पास क्या क्या है, that is develop the alternative. अब अल्टरनेटिव क्या है? एक अल्टरनेटिव ये है कि मैं एसी का यूजेज करूँ। दूसरा अल्टरनेटिव क्या है कि मैं ग्लासेस लगवाऊँ स्पेशलाइज किस्म की। इसके अलावा भी कुछ अल्टरनेटिव हो सकती हैं। इसका मतलब है इंजीनियरिंग economy की प्रॉब्लम के लिए सबसे पहले I need to develop the alternatives कि मेरे पास इस प्रॉब्लम को हल करने के लिए क्या क्या अल्टरनेटिव्स मौजूद हैं। सेकंड नंबर पे अब मैं हर अल्टरनेटिव में जो डिफरेंसेस हैं उनको देखने की कोशिश करूंगा। एसी और ग्लासेस में क्या फ़र्क है, अगर मैं ग्लासेस के बजाय कोई कपड़ा लगवाता हूँ तो उसको क्या फ़र्क है। तो अब वो जो अल्टरनेटिव्स के दरमियान जो डिफरेंस है उस पर मैंने फोकस करना है। Then जब मैंने ये दो सारे काम करने हैं तो मेरा व्यू पॉइंट कंसिस्टेंट होने चाहिए, मेरे यूनिट ऑफ मेजरमेंट कंसिस्टेंट होने चाहिए। ठीक है, तो व्यू पॉइंट सेम होना चाहिए, कंसिस्टेंट होना चाहिए और यूनिट ऑफ मेजर कॉमन होने चाहिए। उसके बाद अब मैंने इन चीज़ों को कैसे चेक करना है, जितने क्राइटेरियाज मौजूद हैं किसी चीज़ को चेक करने के लिए वो सारे क्राइटेरियाज मैंने इस्तेमाल करने हैं इसके अंदर। उसके बाद मैंने इस चीज़ को इंश्योर करना है कि उसके बावजूद हो सकता है कि इसके अंदर कहीं ना कहीं कोई रिस्क इन्वॉल्व हो जाए या इसके अंदर कहीं ना कहीं अनसर्टेनिटी एक्सप्लिसिट हो जाए। मिसाल के तौर पर मुझे आज ये फील होता है कि बिजली की कॉस्ट जो है वो कम आ रही है और छः महीने के बाद बिजली के बिल जो है या बिजली के रेट्स डबल हो जाती हैं, तो ये एक अनसर्टेनिटी एग्जिस्ट करती है। तो मैंने अपने एनालिसिस के अंदर इस अनसर्टेनिटी को भी शामिल करना है। And then revisit my decision. उसके बाद अगर फ़र्ज़ करें थोड़े अरसे के बाद मुझे ये फील होता है कि यार इसमें प्रॉब्लम है तो I need to revisit my decision. ये बड़ा इंपॉर्टेंट आइडिया है कि डिसीजंस को रिविजिट करें। ठीक है, आ, कोई भी डिसीजन जो आप लेते हैं चाहे वो आपने जितना मर्जी सोच समझ के लिया हुआ हो, रिस्क और अनसर्टेनिटी आपका डिसीजन थोड़े अरसे बाद गलत साबित कर सकती है। इसका मतलब है you must be able to Plan and revisit your decision कि हो सकता है कि फ्यूचर में आपको जाके अपना ये वाला डिसीजन चेंज करना पड़े, इसलिए कि जो डिसीजन आप आज ले रहे हैं वो आज के हालात के मुताबिक है, और जो डिसीजन छः महीने के बाद अगर आप चेंज करते हैं तो वो उस टाइम के हालात के मुताबिक होगा। So these are the six seven basic steps जिसके साथ आप काम करते हैं। uh, जिस तरीके से मैंने आपको बताया कि सबसे पहला जो स्टेप है that is develop the alternative. सबसे पहले I need to define the problem और फिर मुझे ये देखना है कि इस प्रॉब्लम के सोल्यूशन के लिए क्या क्या स्टेप्स हो सकते हैं, क्या क्या अल्टरनेटिव हो सकते हैं। उसके बाद उन अल्टरनेटिव में जितने डिफरेंसेस हैं फ्यूचर आउटकम के लिहाज से, उसको मुझे कंपेयर करना है और उसको डिसीजन में शामिल रखना है। मुझे एक कंसिस्टेंट व्यू पॉइंट यूज करना है, ठीक है। The prospective outcome of alternative economic and other should be consistently developed from a defined viewpoint, ठीक है। यानी कि अगर मैं फ़र्ज़ करें मेरा जो पर्सपेक्टिव है ये ग्लासेस लगवाने में या एसी चलाने में या कपड़ा लगाने में वो एक ही है, और वो क्या है, मैं फंड्स के लिहाज से देख रहा हूँ या मैं कंफर्ट के लिहाज से देख रहा हूँ। ऐसा नहीं हो सकता कि जब मैं एसी की बात करूँ तो मेरा फोकस फंड्स पे चला जाए और जब मैं ग्लासेस की बात करूँ तो मेरा फोकस कंफर्ट पे चला जाए। नहीं, मेरा व्यू पॉइंट कंसिस्टेंट होना चाहिए कि मैं प्रॉब्लम को जो हल करने की कोशिश कर रहा हूँ इसमें मेरा बेसिक मकसद क्या है, मैं अपनी कंफर्ट के मुताबिक ये डिसीजन प्लान कर रहा हूँ या मैं फंड्स के मुताबिक ये ये डिसीजन प्लान कर रहा हूँ या कोई और व्यू पॉइंट है जिसके तहत मैं ये डिसीजन प्लान कर रहा हूँ। Unit common of common unit of measure, ये बड़ी सिंपल सी बात है कि जो भी मैं काम कर रहा हूँ उसका मैंने यूनिट ऑफ मेजरमेंट जो है वो कॉमन यूज़ करने हैं। ऑल रेलेवेंट क्राइटेरियाज मैंने यूज़ करने हैं, जितने भी उसके डिसीजन के तरीक़ेकार होते हैं वो सारे के सारे डिसीजन के तरीक़ेकार को यूज़ करना है, वरना बात तो ऐसा होता है कि एक किसी एक केस के अंदर कोई और मेथड बेहतर होता है, दूसरे केस के अंदर कोई और मेथड बेहतर होता है। तो अगर आपके पास दो तीन चार मेथडोलॉजीज अवेलेबल हैं तो आप वो सारी मेथडोलॉजीज यूज़ करेंगे। हो सकता है अभी आपको यहाँ पे मेथडोलॉजी का मतलब क्लियर ना हो रहा हो, ये जब हम आगे चलेंगे तो ये बात आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगी। Then risk और अनसर्टनिटी, इसको तो आपने हर हालत में एक्सप्लिसिट रखना ही रखना है। ये तो जब भी आप फ्यूचर की बात करेंगे तो ये दो चीज़ें जो हैं ये कहीं ना कहीं इनहेरेंट होती हैं आपके डिसीजन के अंदर, ठीक है। आ, मैं अगर यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं कि what is meant by risk and uncertainty. Risk का मतलब होता है वो वाली आ, वो वाली अनसर्टेनिटी जो आपकी ऑलरेडी प्लान्ड होती है। मिसाल के तौर पर मैं अगर रोज़ाना ऑफिस घर से निकल के ऑफिस जाता हूँ तो मुझे ये पता है कि नॉर्मल टाइम पीरियड 45 मिनट का है और अगर रश वगैरह होगा तो शायद 10-12 मिनट एक्स्ट्रा लग जाए, तो और अगर रश नहीं होगा तो शायद मैं 5-6 मिनट या 10 मिनट पहले पहुंच जाऊं। Now this is risk. ये जो ये जो 10 मिनट का डिफरेंस है this is risk. इस रिस्क को मैं प्लान करने की पोजीशन में हूँ। मिसाल के तौर पर अगर किसी दिन मेरी क्लास है या किसी दिन मेरी कोई एक्स्ट्रा कोई इंपॉर्टेंट असाइनमेंट है तो उस दिन हो सकता है कि मैं इस रिस्क को मद्देनज़र रख कर पाँच मिनट पहले ऑफिस से घर से निकल जाऊँ ताकि मैं टाइम पे ज़रूर पहुँच जाऊँ। लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचता हूँ तो रास्ते में मुझे ये पता चलता है कि कुछ सीरियस एक्सीडेंट हो गया और रोड ब्लॉक पड़ी है। Now that is uncertainty. Uncertainty के बारे में मैं कुछ नहीं कर सकता। तो रिस्क वो वाली फिगर होती है, वो वाली डेविएशन होती है विद the average जो कि आपने प्लान की होती है कहीं ना कहीं, या जो आप प्लान कर सकते हैं। Uncertainty is something which you can not plan, जो कि जब हैपन होता है तो उसी टाइम आपको भी डिसाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो ये आप डिसीजन मेकिंग में शामिल करते हैं। एंड the last is आप अपने डिसीजंस को रिविजिट करने की सिचुएशन में होने चाहिए। आपने जो भी डिसीजन किया है आप उसको सब सब्सिक्वेंटली कंपेयर करते हैं एक्चुअल रिजल्ट्स के साथ, और उसके बाद दोबारा मजीद प्लान करते हैं उस सारी चीज़ों को। तो these are the seven basic principles जिसकी बुनियाद के ऊपर इंजीनियरिंग economy को हम सारा चलाते हैं। अब देखें ये जो सेवन Principles हैं इसके हमने कुछ प्रोसीजर्स बनाए हैं कि ये सेवन Principles बनाने के लिए हमें क्या-क्या करना पड़ेगा, ठीक है। And these procedures help us कि जिस तरीके से हम आगे इसको चलाते हैं। An engineering economy study is accomplished using a structured procedure. Now this is a structured procedure and mathematical modeling technique. और ये जो Principles हैं इन्हीं की बुनियाद पर सेवन प्रोसीजर्स बना दिए गए हैं। अब वो, अब वो प्रोसीजर्स क्या हैं? प्रोसीजर्स हैं कि सबसे पहले आपने प्रॉब्लम को रिकग्नाइज करना है कि ना प्रॉब्लम है क्या, उसके बाद उसके अल्टरनेटिव, फिजिबल अल्टरनेटिव निकालने हैं, उसके बाद आपने ये देखना है कि हर अल्टरनेटिव जो हम बात करते हैं, हर अल्टरनेटिव के अगेंस्ट कैश फ्लो क्या आता है, यानी कि क्या पैसा आ रहा है या क्या जा रहा है, ठीक है। उसके बाद वो जो कैश फ्लो आ रहा है आपके सामने, चूँकि उसको चेक करने के मुख्तलिफ तरीके हैं। आपके पास एक जो प्रॉब्लम है, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि आ, मैं अगर अपने रूम के बारे में डिसाइड करना चाह रहा हूँ तो एक मेरा क्राइटेरिया ये हो सकता है कि मैंने पैसों को बचाना है, दूसरा क्राइटेरिया ये हो सकता है मुझे अपनी मेंटल कंफर्टनेस चाहिए, तीसरा आइडिया ये हो सकता है कि मुझे फिजिकल कंफर्टनेस चाहिए। अब मुझे चाहिए क्या इस सारे काम में, मैंने वो क्राइटेरिया डिसाइड कर लिया। उसके बाद अब जितने अल्टरनेटिव्स हैं उन सारों को मैंने कंपेयर किया, उन सारों के कंपैरिजन के बाद जो प्रेफर्ड अल्टरनेटिव मुझे सब सबसे बेहतर लगा उसको मैंने सेलेक्ट किया, और उस सेलेक्ट करने के बाद मैंने उसको इम्प्लीमेंट कर दिया। और अब जब वो मैंने इम्प्लीमेंट कर दिया, अब मैं दोबारा उसकी परफॉर्मेंस और पोस्ट एवेल्युएशन देख रहा हूँ कि यार जो कुछ मैंने किया था वो ठीक किया था, उसका रिजल्ट ठीक निकला या उसका रिजल्ट ठीक नहीं निकला, ठीक है। सो वो जो बेसिक सेवन Principles है उनकी बुनियाद पे ये सेवन स्टेप्स प्रोसीजर्स आ गए जिसकी बुनियाद पे मैं सारा काम करूँगा। अच्छा, एक हम छोटी सी एग्जांपल देख के इसको ज़रा एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। आपका एक दोस्त है जिसने एक स्मॉल अपार्टमेंट बेसिकली ख़रीदा है एक लाख डॉलर का और वो तकरीबन दस हज़ार डॉलर बेसिकली उसने ख़र्च किए हैं from her own money for building and obtained a mortgage from a local bank for remaining ninety thousand. ठीक है जी, उसने एक लाख डॉलर का ख़रीदा है, दस हज़ार उसके अप, अपने हैं और नाइन्टी थाउजेंड मॉर्गेज है। एक्चुअल मॉर्गेज पेमेंट जो उसने बैंक को करनी है वो उसने करनी है दस हज़ार पाँच सौ, यानी कि okay. Your friend also expect that annual maintenance of the building and ground will be fifteen thousand. उसे ये भी पता है कि ओवरऑल मेंटेनेंस जो उसे बिल्डिंग के लिए चाहिए वो भी तकरीबन पंद्रह हज़ार डॉलर होगी। अच्छा, ये जो पूरी की पूरी जो बिल्डिंग है इसमें चार अपार्टमेंट्स हैं और हर अपार्टमेंट में दो बेडरूम है, ठीक है। और वो अगर वो चाहे तो वो तीन सौ साठ डॉलर का रेंट पे दे सकती है। अब हमें करना क्या है, we need to apply seven step procedures to answer these questions. सबसे पहले, क्या आपकी दोस्त को कोई प्रॉब्लम है, उसके पास क्या अल्टरनेटिव्स हैं, हर अल्टरनेटिव का क्या इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंस है। उसके बाद आप सारे के सारे अल्टरनेटिव में किस बुनियाद के ऊपर अल्टरनेट कोई कोई क्राइटेरिया सेलेक्ट करेंगे, जो क्राइटेरिया सेलेक्ट करेंगे उसकी बुनियाद के ऊपर आप अल्टरनेटिव्स को कंपेयर करेंगे। और उसके बाद what should your friend do based on information you and she have generated, ठीक है। These are the A B C D F, ये सारे की सारी सिचुएशन आपके सामने आ गई है, ठीक। मैं अगर आपको इसको दोबारा थोड़ा सा रिवर्स करके दिख, आ, दिखा सकूं इस सवाल को, तो वो भी हम एक बार दोबारा देख लें ताकि आपके दिमाग में दोबारा ये क्वेश्चन पूरे का पूरा डेवलप हो सके। अच्छा जी, अगर हम दोबारा इस सवाल पे गौर करें, तो आप सुबह दोबारा आप सवाल देख लें, चूँकि आपको अंदाज़ा हो चुका है कि आपने इस पर सेवन स्टेप प्रोसीजर अप्लाई करना है। आपके दोस्त ने एक लाख डॉलर का एक अपार्टमेंट ख़रीदा है जिसमें नाइन्टी थाउजेंड उसने बैंक से लोन लिया है, दस हज़ार डॉलर उसका अपना है, और उसे हर साल जो पेमेंट करनी है मॉर्गेज की एनुअल पेमेंट वो दस हज़ार पाँच सौ डॉलर करनी है, ठीक है। इसके साथ साथ तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये एनुअल मेंटेनेंस पे भी खर्च होगा उसका, ठीक है। इसका मतलब है उसे हर साल तकरीबन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड की पेमेंट करनी है। ये पाँच चार अपार्टमेंट्स हैं और चार अपार्टमेंट्स तीन सौ साठ डॉलर पर मंथ पे रेंट आउट किए जा सकते हैं, ठीक है। अब जहाँ से सवाल शुरू होता है, सवाल ये शुरू होता है कि does she have a problem. सबसे पहला सवाल ये शुरू होता है कि does she have a problem. So yes, she has a problem. Why? क्योंकि उसने twenty five thousand five hundred dollar की पेमेंट करनी है हर साल, जबकि इसके मुकाबले में उसके पास जो पैसे आएंगे वो कितने आएंगे, 360 dollar per apartment per month multiply by 4 monthly multiply by 12, seventeen thousand seven, uh, two hundred and eighty. उसको जो पेमेंट करनी है वो 25,000 की करनी है, जो पैसे आएंगे वो सत-, 17,000 आएंगे। इसका मतलब है वो ऑलरेडी तकरीबन कोई 8,220 रुपये के लॉस में है। Now that is the problem, ठीक है। ओके, अब क्या किया जाए, प्रॉब्लम तो एक एग्जिस्ट करती है, अब इसके क्या अल्टरनेटिव्स हो सकते हैं, ठीक है। हमें प्रॉब्लम कहाँ से हो रही है, हमें एक प्रॉब्लम हो रही है रेंट से कि जो इनकम आ रही है वो कम है। क्या रेंट बढ़ाया जा सकता है, पहला मसला। दूसरा मसला, मेंटेनेंस चार्जेस बहुत ज़्यादा हैं, क्या मेंटेनेंस चार्जेस कम किए जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन ज़ाहिर है हमें ये देखना है कि उसमें सेफ्टी प्रॉब्लम का मसला ना क्रिएट हो जाए। तीसरा, हम ये बिल्डिंग ही बेच दें, ठीक, बिल्डिंग बेचेंगे तो अभी हमने इसको एक लाख डॉलर का ख़रीदा है, क्या एक लाख डॉलर से ऊपर की प्राइस मिलेगी, पहली बात। उसके बाद तीसरा, चौथी ऑप्शन इसके अंदर सिंपल ये हो सकती है कि आपकी दोस्त जो है वो बिल्डिंग को अबैंडन कर दे। अबैंडन का मतलब है कि आप सिंपली बैंक से कहें कि जी take the money back, take the building back. उसकी वजह से होगा क्या, आपके दोस्त की क्रेडिट हिस्ट्री जो है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएगी, ठीक है, दोबारा उसको लोन मिलने का मसला हो जाएगा। So now these are the four options जो कि आपके पास अल्टरनेटिव्स आ गए। अब इन अल्टरनेटिव्स को हमने असेस करना है कि हर एक अल्टरनेटिव की अपनी क्या सिचुएशन है। अच्छा, आप अगर गौर करें तो आपको बेसिकली जो सिचुएशन जो है, आपको ये जो टोटल अमाउंट है ये कितनी बढ़ानी है। आपका अगर रेंट बढ़े तो ये आपका टोटल रेंट कितना बढ़ना चाहिए। इस वक्त जो रेंट है आपका वो तकरीबन चौदह हज़ार, चौदह सौ चालीस है, ठीक है, और आप चाह रहे हैं कि आपका जो मंथली एक्सपेंस है वो तकरीबन 2125 है। 2125 ज़ाहिर है किस तरीके से आया है, वो इस तरीके से आया है कि आप अगर टोटल अमाउंट को, जो आपके टोटल एक्सपेंसेस हैं, आप अगर उसको डिवाइड कर लें 12 से, तो आपके पास ये फिगर आ जाती है। यानी कि मैं अगर यहाँ पर सिंपली करूँ कि आपके पास जो टोटल आपका जो साल का आउटफ्लो होना है that is 25,500, आप इसको सिंपली डिवाइड कर लें 12 से, तो आपके पास जो आंसर आ जाता है वो आ जाता है 2125।
इसका मतलब ये हुआ कि ये आपके एक्सपेंसेस हैं और आपके पास पैसे आ रहे हैं फ़िलहाल इतने। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है, ठीक है, इन दोनों का जो डिफरेंस है, क्योंकि चार अपार्टमेंट है, आपने इसको फोर से डिवाइड किया, इसका मतलब है 171.25 आपको हर अपार्टमेंट का किराया बढ़ाना है। आपका ऑलरेडी किराया है कितना? आपका ऑलरेडी किराया है 360, ठीक है, 360 का हाफ कितना बनता है? 180। इसका मतलब है आप अप्रॉक्सीमेटली 50% किराया बढ़ाने में इंटरेस्टेड हैं, या आपका सोल्यूशन है। क्या ये पॉसिबल है? शायद मुश्किल हो जाए, आपको देखना पड़ेगा। सेकंड ऑप्शन क्या हो सकती है कि आप मेंटेनेंस को कम करने की कोशिश करें। आप मेंटेनेंस को कितना कम करना है, अगेन सवाल पैदा होता है कि आपका ऑलरेडी मेंटेनेंस कितना है 2125, ठीक है, रेवेन्यू कितना है 1440। अगेन मैं अगर इसको माइनस करूं और मैं देखूं कि मेरा मंथली एक्सपेंस कितना रिड्यूस होना चाहिए, तो ये फिगर अप्रॉक्सीमेटली 565 डॉलर पे आ जाएगी। और ज़ाहिर है 565 डॉलर का मतलब है अगेन कि आप तकरीबन 50% डिक्रीज ला रहे हैं मेंटेनेंस एक्सपेंस के अंदर। तो क्या आप मेंटेनेंस एक्सपेंस के अंदर इतना आ, कम कर सकते हैं और इसके फिर क्या नताइज निकलेंगे। तीसरी ऑप्शन हमारे पास क्या है कि हम इस बिल्डिंग को बेचें। अब अगर हम इस बिल्डिंग को बेचते हैं तो हमें दो अदर चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले कि हमारा जो लॉस, जो दस हज़ार डॉलर लगे हैं, वो हमें वाप, वो हमें आ जाएंगे, वो वापस के नहीं आएंगे, पहली बात। दूसरी बात, तकरीबन एक साल का जो टाइम पीरियड गुजर चुका है, जो हम जिसको हम ओन कर रहे हैं, वो जो लॉस हुआ है आठ हज़ार दो सौ बीस डॉलर, क्या वो भी कवर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? जितने भी महीने गुजरे, अगर फर्ज करें दो महीने गुजरे तो दो महीने के हिसाब से देख लें, अगर छः महीने गुजरे छः महीने के हिसाब से देख लें। चौथी ऑप्शन क्या है कि आप बिल्डिंग को अबेंडन कर लें और आप बैंक से कहें कि please take your building back. उस सिचुएशन में आपकी क्रेडिट रेटिंग हिस्ट्री तबाह हो जाएगी। तो ये these are the four options, और चारों ऑप्शंस के अपने अपने फिर जो कैश फ्लोज हैं वो ये आ गए। अच्छा, अब अगर आपका क्राइटेरिया ये है कि आपको पैसे का लॉस बचाना है, तो फिर शायद आपका दोस्त आपको ये एडवाइस, आप अपने दोस्त को एडवाइस करें कि वो ऑप्शन वन या ऑप्शन थ्री ले लें। ऑप्शन वन में वो रेंट बढ़ाएगा और ऑप्शन थ्री में वो बिल्डिंग बेच के फारिग हो जाएगा। अच्छा, लेकिन अगर फर्ज करें कि आपकी ऑप्शन क्रेडिट वर्दीनेस है, फिर आप कभी भी ऑप्शन फोर यूज़ नहीं करेंगे, इसलिए कि अगर आपने एक दफ़ा बैंक को बिल्डिंग वापस कर दी फिर आपका काम ख़राब हो जाएगा। दूसरे तौर पर ऑप्शन थ्री भी जो है वो भी आपकी क्रेडिट रेटिंग हिस्ट्री को ख़राब करेगी, इसलिए कि आप जब इन्वेस्टमेंट बेच रहे हैं वो भी आपको ख़राब करेगी। इसका मतलब है अगर आपका क्रेडिट वर्दीनेस आपका एडिशनल क्राइटेरिया है तो फिर आपके पास सिर्फ ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर टू ही बचते हैं, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचते। तो जब हम क्राइटेरिया की बात कर रहे थे कि आपका डिसीजन क्राइटेरिया क्या है, तो डिसीजन क्राइटेरिया से ये मुराद है आपका क्राइटेरिया पैसा बचाना है, आपके क्राइटेरिया यहाँ पे क्रेडिट वर्दीनेस है। जिस तरह मैंने कहा था कि मुझे कंफर्ट चाहिए अपने रूम में या बिजली के बिल में बचत चाहिए, so these are the criteria. इस सिचुएशन में क्या हुआ, अब इस सिचुएशन में आपके दोस्त को क्या क्या करना चाहिए, क्योंकि वो ऑप्शन थ्री और ऑप्शन फोर इस्तेमाल करने की पोजीशन में नहीं है, तो बेसिकली उसको ये चाहिए कि वो समहाउ किसी तरीके से कुछ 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 रिसर्च करे, उस बिल्डिंग पे थोड़ा सा मेंटेनेंस पैसा खर्च करे, कुछ पेंट वगैरह करवाए और कोशिश करे कि क्या किसी तरीके से रेंट बढ़ाया जा सकता है, नंबर वन। नंबर टू, वो ये कोशिश करे कि hundred percent occupancy of four apartments को इंश्योर करे, इसलिए कि अगर फोर अपार्टमेंट्स की ऑक्यूपेंसी डिस्टर्ब होती है तो ये मामला मज़ीद ख़राब हो सकता है। ठीक है जी। सो दिस इज़ हाउ हम इंजीनियरिंग economy के प्रॉब्लम्स को देखते हैं with the seven steps model. ठीक है, सेवन स्टेप्स प्रोसीजर। हम जब इसके सवाल करेंगे तो आपको मज़ीद चीज़ें क्लियर होंगी इंशाल्लाह। Thank you so much guys.